हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA में। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे टेंस प्रैक्टिस, ठीक है। आज हम लोग टेंस के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए आज का पहला टेंस देखते हैं। हमारा पहला टेंस है यह दिल कभी कभी प्यार के लिए तड़पता है। तो यह दोस्तों हम लोगों का प्रेजेंट इंडिफिनिट में है, ठीक है। तो इसका लगा लेंगे this heart sometimes craves for love, ठीक है। देखिए दोस्तों, तड़पना का होता है क्रैब, लेकिन जब प्रेजेंट इंडिफिनिट में रहता है तो क्रिया में यस या ई एस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और कभी-कभी का होता है समटाइम्स। और यह दिल यानी कि दिस हार्ट, ठीक है। और के लिए है तो इसके लिए फॉर का प्रयोग हुआ है और प्यार के लिए लव हुआ है, ठीक है। तो चलिए सेकेंड नंबर देखते हैं। हम लोगों का सेकेंड नंबर है मैंने भगवान से कुछ मांगा है। तो यह हम लोगों का प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। इसका हो जाएगा I have begged some things from God. देखिए दोस्तों, जब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में रहता है तो एक वचन कर्ता के संग हैज और बहुवचन कर्ता के संग हैव, और इसके साथ साथ क्रिया में क्रिया का थर्ड फॉर्म लगता है, ठीक है। तो चलिए अगला नंबर देखते हैं। थर्ड नंबर है हम लोगों का उसने गलती की है, ठीक है। उसने गलती की है, तो यह हम लोगों का प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। तो इसका हो जाएगा he has made a mistake. देखिए दोस्तों, गलती करना का होता है मेक, ले, मेक ए मिस्टेक, लेकिन यहाँ पे मेड लगा है क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में रहता है तो क्रिया का थर्ड फॉर्म लगता है, ठीक है। और एक वचनकर्ता के संग हैज का प्रयोग होता है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ही जो है हम लोगों का एक वचन करता है, ठीक है। तो चलिए फोर्थ नंबर देखते हैं। फोर्थ नंबर है हमारी आंखें उसे देख रही थी, ठीक है। हमारी आंखें उसे देख रही थी, तो यह हम लोगों का पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में है। तो इसका हो जाएगा our eyes were searching him. Searching यानी कि देख रही थी यानी खोज रही थी, या कुछ भी कह सकते हैं क्योंकि देख रही थी या उसे खोज रही थी। और जब present sorry past perfect continuous में रहता है तो इसमें क्रिया में I N G और इसमें वॉज या वेयर का प्रयोग करते हैं। एक वचन कर्ता के संग वॉज का प्रयोग और बहुवचन कर्ता के साथ वर का प्रयोग करते हैं। चलिए अगला नंबर देखते हैं। अगला नंबर है हम लोगों का, किसने तुम्हें चोट पहुंचाई? किसने तुम्हें चोट पहुंचाई? तो दोस्तों यह हम लोगों का पास्ट इंडिफिनिट में है। इसमें हम लोगों का जो सब्जेक्ट है वो है किसने, तो किसने का हो जाएगा हु, और चोट पहुंचाना का हर्ट, और तुम्हें यानी कि यू, ठीक है। तो चलिए इसे मैं एक बार और बता देती हूँ। इसका हो जाएगा किसने तुम्हें चोट पहुंचाई, तो हो जाएगा who hurt you. तो चलिए अगला देखते हैं। अगला है हम लोगों का, मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा। मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा, तो यह हम लोगों का पास्ट इंडिफिनिट का निगेटिव है, ठीक है। तो इसका दो प्रकार से बन सकता है। एक प्रकार है I never thought so, ठीक है, और दूसरा है और है I did not think so, ठीक है। तो चलिए अगला नंबर देखते हैं। सात नंबर है, दीपक ने मेरी जीत पर बधाई दी है। दीपक ने मेरी जीत पर बधाई दी है, तो यह हम लोगों का प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। तो इसका हो जाएगा Deepak has congratulated me on win. कहाँ कब दी है, तो जीत पर मुझे बधाई दी है। बधाई देना का होता है कॉन्ग्रेचुलेटेड, ठीक है। तो चलिए अगला देखते हैं। अगला है, दुकानदार ने मुझे लूट लिया। दुकानदार ने मुझे लूट लिया, तो यह हम लोगों का पास्ट इंडिफिनिट में है, तो इसका हो जाएगा शॉपकीपर रिप्ड मी ऑफ, यानी कि धोखेबाजी करता करना या फिर लूट लेना जब आता है तो इसमें ऑफ लग जाता है, ठीक है। और लूट लेना का होता है रिप्ड, और दुकानदार का होता है शॉपकीपर, ठीक है, और मुझे का मी। चलिए एक बार इसको और एक बार मैं बता देती हूँ। दुकानदार ने मुझे लूट लिया, इसका हो जाएगा शॉपकीपर रिप्ड ऑफ मी। तो चलिए अगला देखते हैं। नौ नंबर है हम लोगों का, क्या तुम मुझे याद दिलाओगे? क्या तुम मुझे याद दिलाओगे, यह हम लोगों का फ्यूचर इंडिफिनिट का इंट्रोगेटिव है, ठीक है, इंट्रोगेटिव है, तो इसका हो जाएगा will you remind me. याद दिलाना का होता है रिमाइंड और मुझे का होता है मी। तो चलिए आज का लास्ट देखते हैं। हमारा लास्ट टेंस है, बुरे दौर में तुम्हारा साथ किसने दिया? बुरे दौर में तुम्हारा साथ किसने दिया, यह हम लोगों का पास्ट इंडिफिनिट में है।
देखिए दोस्तों, इसमें हम लोगों का सब्जेक्ट है किसने, किसने का हो जाएगा हु, ठीक है। Supported you in bad time, ठीक है, बुरे मतलब बुरे दौर में, ठीक है, बुरे दौर में यानी बुरे समय में तुम्हारा साथ किसने दिया। तो इस देखिए दोस्तों, साथ देना का होता है सपोर्टेड, ठीक है, और तुम्हें, तुम्हारा का होता है यू, और बुरे दौर में यानी कि इन बैड टाइम, बुरे दौर कहिए या बुरे समय में। तो दोस्तों आपको यह हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं ऐसे ही एक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।